Currency future, daily analysis पे आप समी का स्वागत है, आज है 6th of December 2022, ये है dollar रोपी December feature जो अभी है 82.26, अब ये पहले एक बार daily chart देख लेखते हैं, daily का जो chart है ये आप लीपोगे RSI 40 से support लेके अभी approach किया है 60. तो यहां भी एक हलका सा, RSI 60 में एक हलका सा resistance हम expect का सकते हैं, and also, अगर price के हिसाब से देखेंगे, आपका ये जो zone है, आपका 82.50 से 82.60, currency future December, December future से देखेंगे, यहां पे एक immediate resistance है, अभी आते हैं, अवारली पे, अवारली पे आप देखोगे, कि कल से एक sharp apply rise देखा गया है, कल आपका ओपनिंग था, 81.35 के आसपास, इसके बाद आपका, जो close दिया था, वो 81.90, 70, and आज सुबे, 82 से चलू हो के अभी है, 82.37, कल आपका, 30 से फिगर था कल्मोस्ट, that is 70 पैसे का एक अप्नू, and आज, अज अल्रेदी 37 पैसे का एक अप्नू है, that in the case, what next, what next में क्या है कि आपका, यह जो एक immediate resistance, जो आपने ओलेधी, डेली चार्ट में देख चुके हैं, 50 से 60 के बीच में, 82 50 से 50 60 में, वहां पे एक probable resistance हो सकता है, अगर नीचे के तरफ एक down move आता है, correction आता है, तो probable support कहां पे हो सकता है, अभी आता है, 30 मिनिट्स, 30 मिनिट्स में आप देखोगे, फस्ट जो 30 मिनिट्स के केंडल था, वह outside the Bollinger Band, close दिया था, उसके बाद next candle एक छोटा सा red candle जो अपार Bollinger Band में close दिया है, और भी, it will add to us 82, 50 से 82, 60 के इच में आता है, यह current candle जो अंदा formation से अभी है, 1021, तो यह candle complete हो जाएगा by 1030, 1030 के बाद, 10 next candle आगर एक bearish candle देता है, something like this, next वाला जो candle है, इस आप एक bearish candle देता है, जो current candle के लोग के लिचे close देता है, in such a case, हम एक sell-off expect कर सकते हैं, this is nothing magic, it's just a price action, आप अगर regularly मेरा analysis देखते रहोगी है, समय समय पे मैं उस analysis का reason, logic, क्या setup है, मैं discuss करता रहता हूँ, यहाँ पर आगर sell-off होता है, तो हमारा जो immediate target हो सकता है, 05 से 82, 10 होता है, लेकिन अभी 10-30 के candle close देना बागी है, अभी आते हैं हम 15 मीनित के candle पे, 15 मीनित में भी आप देखो कि दो back-to-back candle दिया, जो outside Bollingerland में आ जुआ है, उसकी बाद, दो selling candles, red candles दिया, जो inside Bollingerland आया, अभी price क्या क्या, 5 EMA के आसपास support होई रहा है, लुट देखो सेखोड रहता है, अभी के लो के निचे, युट देमिस सरीज का 80 to 29 के निचे हमें expect selling, selling का expect कर सेख। कर सेखोड पहले कर देखोड लेफल पे selling नहीं करना हे, यह पंद्र मिनित के कैंडल अगर इसके लोग के लिए चे क्लोस दे देता है, तो हम एक शॉट के लिए सोच सेकते हैं, अगर हम पाँच मिनित का एनलेसीस देखेंगे, तो पाँच मिनित में एक रेंज में फसा हुआ है, आपका 80 to 40 on the, 40 on the higher side and 80 to 30 on the lower side, के लिए इसको आपका इस रेंज के बाहर जाना परेगा, अभी आते हैं GBP INR, GBP INR में तुरा सा quick fire करते हैं, काफी up move है, bullishness बरकराण है, on daily time frame, hourly पे भी आपका एक sideways consolidations दे रहा है, and 15 minutes में, यहाँ पर भी एक narrow range में बैटा हुआ है, का narrow range का क्या है, उपर में आपका 100.70, and नीचे आपका 100.25, that being the case, इस range के बाहर भने के बाद ही हम कुछ trading के बारे में सोच सेबते हैं, अभी आते हैं EUR INR, EUR INR, पहले daily पे आजाते हैं, daily पे भी अच्छा का सा strength है, continuously यह higher high, higher low बना रहा है, इस अप्रेंड में, hourly पे भी bullishness बरकरार है, 15 minutes में, फिलाल एक range में फसा हुआ है, कौन सा range है, इस range के बाहर जाने के बाद ही हम एक decision ले सकते हैं, और RSI टंस में देखेंगे, यहां पे एक trend line अगर चीचेंगे, अगर buying रहना है तो इस trend line के बाहर जब जाएगा, उपर जब जाएगा तभी हम buying के लिए इस currency पे हमें चीच सकते हैं, Gap EY, INR, daily में इभा देख लेते हैं, यहां पर भी continuously higher high low formation से, that is bullish trend है, आवर ले में भी आपका bullish trend बढ़करा है, लेकिन एक gap down open आया है, gap down open होके, पहला आवर के candle, एक green candle दिया है, in such a case, there are higher probabilities, during the day we may see this particular range in E&R, higher probabilities, 15 minutes में अगर हम देखेंगे, यहां पर भी आप देखो के, इस candle outside the Bollinger Band बनाया हुआ है, so outside the Bollinger Band इसके high के उपर बाइख करके, stopless इसके low के मीचे रख सकते हैं, and targeting this, अगर 5 minutes में देखने का कोशिश करेंगे, तो यहां पर भी आपका RSI दिर्गो range shift करने का price कर देखेंगे, and in the case, above the high, one may try to buy, that means, आपका 60.36, यह उपर भाइ कर सकते हैं, stop-loss, यहां पर रख सकते हैं, and target आपका यह, that is 60.60 का target है, so currency intraday analysis अभी के लिए इतना है, thank you and having a great day and.